नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज मैं फ्रेंड्स कुछ ऐसे प्लांट्स शेयर करने वाली हूँ जिनकी कटिंग आप अभी इस दिसंबर के मंथ में लगा सकते हैं। बहुत ही आसान से इनकी कटिंग लगने वाली है। तो कौन-कौन से वो प्लांट्स हैं आज मैं इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो में आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि जब मैं ऐसी वीडियो आप लोग के साथ में शेयर करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। अभी दिसंबर का मंथ चल रहा है तो फ्रेंड्स अभी बहुत लोग जो परमानेंट प्लांट्स होते हैं उनकी कटिंग लगाने से पीछे हटते हैं। बट अगर मैं बात करूँ छोटी-छोटी बातों का अगर हम ध्यान रखें तो हम परमानेंट प्लांट की कटिंग अभी इस सीज़न में भी लगा सकते हैं दिसंबर के मंथ में। जबकि दिसंबर का मंथ जो होता है ज़्यादातर इसी मंथ में दिसंबर और जनवरी में ज़्यादा ठंड पड़ती है तो कटिंग जो लगने की तो लग जाती है बट सर्वाइव बहुत मुश्किल से करते हैं क्योंकि ये डोरमेंसी का पीरियड होता है। बट हम अगर छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखते हैं तो ये सारी कटिंग भी आसानी से लग जाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स मैं बताती हूँ आप लोगों को कि हम कौन सी कटिंग लगाने वाले हैं। तो मैं पहले दिखा दूँ, हमारे गार्डन में भी ये हाइब्रिड हिबिस्कस खिला हुआ है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, कलियाँ भी ढेरों सारी आ रही हैं और कुछ पौधे अभी डोरमेंसी में जाने लगे हैं धीरे धीरे क्योंकि ठंड पड़ने लगी है। तो यहाँ मैं सबसे पहले आप लोगों को कोलियस की कटिंग लगाना बताऊंगी। ये कोलियस की कटिंग मेरे लास्ट ईयर का है और अभी बहुत लेगी हो रहा तो मैं इनको इस तरीके से प्रून भी कर दूँगी, साथ में जो इनकी कटिंग भी लगा लूँगी क्योंकि मुझे ये चाहिए थोड़ा सा घने हुए पौधे। तो आप लोग को पता ही है कोलियस की कटिंग बहुत ही आसानी से लग जाती है। तो यहाँ पे मैंने एक मिट्टी का कुल्हड़ लिया हुआ है जिसमें हम लोग चाय पीते हैं। कोई भी पेस्टेज चीज़ में लगा देंगे आसानी से ये लग जाते हैं। तो ये छोटा सा है, इनके लिए ज़्यादा जगह की ज़रूरत भी नहीं होती है। तो इस तरीके से आप कोलियस की भी कटिंग लगा सकते हैं दिसंबर के मंथ में, बहुत अच्छे से इनकी कटिंग ग्रो हो जाती है। दो तीन दिन में इनकी जड़ें निकलने लगती हैं। तो कोलियस की कटिंग आप लगा सकते हैं। नेक्स्ट बात आती है फ्रेंड्स हमारे मनी प्लांट की। तो मनी प्लांट भी बहुत ईजी टू ग्रो प्लांट होता है। हालांकि डोरमेंसी के पीरियड में रहते हैं, लेकिन अगर कटिंग से हम लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। कुछ हमारे ऐसे फ्रेंड्स हैं जो कि गार्डनिंग शुरू करना चाहते हैं तो इन सब सारे प्लांट को आप फ्री में कहीं से अगर आपको मिलता है ना तो ज़रूर ला के लगाएं। छोटी से छोटी कटिंग सिंगल लीव्स भी ये ईजिली ये लग जाते हैं। कटिंग लगाने का आसान तरीका है, जो जहाँ पे इनके रूटिंग जो एरियल रूट्स होते हैं वहाँ अगर रूट निकले हुए होते हैं इस तरीके से तो आप ईज़िली एक कटिंग पत्ती की लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने तीन या चार इंच की कटिंग ली हुई है और ये देखिए जो मिट्टी में हम लगाएंगे वो बिल्कुल आप चाहे तो गार्डन सॉइल में, सैंड सॉइल में, किसी भी सॉइल में लगाएंगे तो आपकी कटिंग इजीली लग जाएगी। तो देखिए इसमें मैंने डिस्पोजल में इनकी कटिंग लगा के रखी हुई है, ये आराम से लग जाएंगे। बस हमको कोहरे से बचाना है, अगर इंडोर रखेंगे तो सबसे अच्छी ये बात है।
नेक्स्ट जो आता है हमारा प्लांट फ्रेंड्स, वो है हमारा स्पाइडर प्लांट। तो स्पाइडर प्लांट में इस तरीके से रनर्स निकले हुए होते हैं और इनसे हम ढेरों सारे प्लांट बना सकते हैं। एक नहीं, दो नहीं, यहाँ पे हम सैकड़ों प्लांट इनसे बना सकते हैं। तो ये हैंग करते हैं तो बहुत ही खूबसूरत लगता है। देखिए इस तरीके से इनके रनर्स होते हैं। तोड़ के हम छोटे से पॉट में कहीं भी अगर लगा देंगे तो ये लग जाते हैं। ये इस तरीके से जो इनके छोटे छोटे से पौधे होते हैं गिर जाते हैं गमलों में, तभी ये थोड़ा थोड़ी सी नमी पाकर ये अपने आप को बढ़ा लेते हैं। तो इनको लगाने के लिए छोटा सा डिस्पोजल गिलास में यहाँ लिए हूँ। और ये चाय वाले जो कॉफ़ी मंगाते हैं ना, वही वाले छोटे छोटे इस तरीके से लगा देना है। तो मिट्टी बहुत ही ज़्यादा नीचे थी तो इनको थोड़ा सा पत्तियाँ वगैरह हटा के लगाएंगे तो लग जाएंगे ये। तो आप इनको भी इस तरीके से ग्रो कर सकते हैं और ज़्यादा केयर की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। इंडोर प्लांट में आते हैं ये, आउटडोर इंडोर दोनों लगा सकते हैं, जिस तरीके से आप लगाना चाहें। पानी में भी ईज़िली ग्रो हो जाते हैं। हमारा जो स्पाइडर प्लांट है, इनकी बहुत सी वैरायटी आती है, तो आपको जो वैरायटी अच्छी लगे आप वो लगा सकते हैं। और बहुत ही प्यारे लगते हैं जब ये हैंग करते हैं। हैंगिंग बास्केट के लिए स्पेशल होता ही है, लेकिन आप चाहें तो छोटे से पॉट में भी लगा सकते हैं। नेक्स्ट हमारा है अजवाइन का प्लांट। तो ये भी परमानेंट प्लांट में आते हैं, कम देख रेख कम जगह में चलने वाले पौधे हैं। अगर हैंगिंग बास्केट में लगाएंगे तो बहुत ही आसानी से लग जाते हैं। कटिंग से लगते ही हैं। अगर ये छोटी से छोटी कटिंग कहीं गिर जाती है तो ये अपने आप ही सर्वाइव करने लगते हैं, प्लांट अपना तैयार कर लेते हैं। बस हल्की सी नमी हो तो देखिए कैसी ग्रोथ होती है। और इनकी जो खुशबू होती है फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है। और जहाँ भी ये लगे हुए होते हैं वहाँ पर भीनी भीनी खुशबू आती है। और एक मेडिसिन प्लांट है, अगर आप लगाना चाहते हैं कहीं भी कटिंग इनकी मिलती है, छोटी से छोटी कटिंग ला के लगा देंगे, इजीली चल जाएंगी। इनकी पत्तियाँ एक सकुलेंट प्लांट जैसी लगती है और इनमें पानी रहता है तो इनको ज़्यादा पानी की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। नेक्स्ट जो हमारा प्लांट है वो है ड्रेसीना। और ड्रेसीना की कई वैरायटी आती है, जिसमें से ये एक है और ये मेरे पास तीन या चार साल से आराम से चल रहा है और इसको मैंने कटिंग से लगाई है। कटिंग लगाने के लिए छोटे छोटे साइड से पौधे निकलते रहते हैं तो वहीं से इनकी कटिंग हम लेके लगा सकते हैं, एक से ढेरों प्लांट बना सकते हैं। वैरायटी की बात करूँ तो मेरे पास तीन या चार वैरायटी हैं इनकी और मैंने कटिंग से ढेरों प्लांट तैयार किए हुए हैं। तो ये देखिए मैंने कटिंग इतनी बड़ी ली हुई है और जहाँ हमें कटिंग लगानी है वहाँ की पत्तियाँ हटा देनी है, क्योंकि एक दो इंच तो मिट्टी के अंदर ही रहना है, तो वहाँ की पत्तियाँ हटाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और बहुत ही इजी टू ग्रो प्लांट है, इनको हम पानी में भी लगा सकते हैं और मिट्टी में भी। और सबसे अच्छी बात, इनको आप अंदर छाँव में भी रख सकते हैं।
इनको शेड लविंग प्लांट माना जाता है। तो आप ड्रेसीना को भी ज़रूर लगाइएगा, कटिंग से इजी टू ग्रो प्लांट है। यहाँ पे मेरा वेस्टेज पड़ा हुआ था, खाली पॉट था, तो इसी में मैंने लगा दिया। वैसे मैंने ड्रेसीना की कम से कम आठ या नौ कटिंग लगा के रखी हुई है। तो जब ये एक साथ ढेरों सारे तैयार हो जाएँगे तो बहुत ही खूबसूरत लगेंगे आपके गार्डन में। और यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने गुलदाउदी की कुछ पिंचिंग करी हुई थी, जिसकी कटिंग मैंने इसी डिब्बे में ऐसे रख दी थी। और देखिए रूट तो नहीं आई है, बट नमी की वजह से देखिए इसमें कली बनी हुई है, खिल भी रही है और एक ये शायद लग गई है, देख सकते हैं। बहुत अच्छी से देखिए रूट्स आई हुई है। तो देखिए राइस हस्क का मतलब यही होता है लगाने से कि इनके रूट बहुत अच्छे से फैलने देती, मिट्टी भी बिल्कुल ख़राब नहीं होती। एक ये मैंने लगाई हुई थी, तो अभी भी इनकी कटिंग हम लगा सकते हैं गुलदावदी की। नेक्स्ट प्लांट फ्रेंड्स हमारा है वो है क्रिसमस ट्री, यानी कि अरोकेरिया का प्लांट। और यहाँ से बंदरों ने मेरा जो प्लांट तोड़ दिया था, तो साइड साइड से इस तरीके से इनका शेप फ्रेंड्स बिगड़ गया। तो मैं भी और बिगाड़ रही हूँ क्योंकि मैं इनकी कटिंग लगाने जा रही हूँ। देखिए इतनी छोटी सी कटिंग लेके हम इनको ग्रो कर सकते हैं। बहुत इजी टू ग्रो प्लांट होता है। आप चाहे पानी में या सॉइल में कहीं भी लगा देंगे तो लगा दे सकते हैं। देख सकते हैं मतलब जगह जगह से इनके इस तरीके से शॉर्ट्स निकल रही हैं। और इनकी कटिंग देखिए लगभग चार इंच की है, तो इनको भी मैं मिट्टी में लगा दूँगी, सैंड सॉइल में या फिर किसी भी सॉइल में लगाएंगे ना, ईज़िली ये लग जाती है। यहाँ पे मैंने देखिए मिट्टी का पॉट लिया हुआ है छोटा सा, और इसमें मैं लगा दूँगी। मिट्टी में बस नमी होनी चाहिए, आपका प्लांट अच्छे से लग जाएगा। अब इतनी भी नमी बनाकर मत रखिएगा कि जो आपका प्लांट है वो गल जाए, तो ये भी ध्यान देना है। तो यहाँ पे आप क्रिसमस ट्री यानी कि अरोकेरिया प्लांट के भी कटिंग लगा सकते हैं, बहुत ही प्यारे खूबसूरत लगते हैं इस तरीके के प्लांट। और छोटे बच्चों को तो बहुत ही प्यारे लगते हैं। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी पहले पानी डाला हुआ था, बट लगाने के बाद मैं एक बार फिर से मैं पानी डाल दूँगी। और सबसे मेन बात फ्रेंड्स, जो भी पॉट में लगाएं डिस्पोजल या इस तरीके छोटे छोटे पॉट में, तो उसका ड्रेनेज होल ज़रूरी होता है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमारा ये ड्रेसीना यानी कि सॉन्ग ऑफ इंडिया भी ड्रेसीना की फैमिली से बिलोंग करता है। इसकी पत्तियाँ इस तरीके से वेरीगेटेड होती हैं, येलो और ग्रीन में बहुत ही प्यारे लगते हैं। तो एक का मैंने मतलब कट कर दिया था इनको घना बनाने के लिए, और कुछ कटिंग मैंने शेयर भी कर दी थी ताकि हमारा प्लांट घना हो सके, खूबसूरत दिखे। तो सॉन्ग ऑफ इंडिया जितना ही घना होता है उतना ही खूबसूरत लगता है। तो सॉन्ग ऑफ इंडिया की कटिंग लगाना बहुत ही आसान है, छोटी सी कटिंग लेके कहीं भी लगा देंगे लग जाती है। नेक्स्ट जो हमारा प्लांट है फ्रेंड्स वो है ये रियो का प्लांट है, वेरीगेटेड है, तो ये मैंने कटिंग से ही लगाया हुआ है और इसको वीडियो मैंने शेयर भी करी है आप लोग के साथ में। तो आप इन्हें भी लगा सकते हैं, बिल्कुल उनकी पत्तियाँ सॉन्ग ऑफ इंडिया की जैसे पिंक, पर्पल और ग्रीन तीन कलर हैं इसमें, बहुत ही प्यारे लगते हैं। इनकी तीन वैरायटी आती है, दो मेरे पास है, एक मैं उसको भी ऐड करना चाहूँगी और अगर लगाना चाहते हैं तो इनके भी कटिंग लगा सकते हैं। नेक्स्ट हमारा एरेंथेमम का प्लांट है, कलरफुल पत्तियों वाले बहुत ही प्यारे लगते हैं। इनकी भी कटिंग आप लगा सकते हैं। इस तरीके से इनके लीव्स होते हैं, एक पर्पल कलर में और जो दूसरा है ये ग्रीन कलर में है। तो इन दोनों को मैंने कटिंग से ही तैयार किया हुआ है। आपको कहीं भी कटिंग मिल जाए तो ज़रूर लगाएं। पर्पल वाला मेरे पास जो है लगे थे, ग्रीन वाला मैंने कटिंग से तैयार किया है, तो आप इन्हें भी लगा सकते हैं। नेक्स्ट आता है फ्रेंड वांडरिंग ज्यू। इनकी भी छोटी सी छोटी कटिंग आसानी से लग जाती है, तो यहाँ पे मैं इस तरीके से ले सकती हूँ। वांडरिंग ज्यू की बात करूँ तो ये तीन वैरायटी में आते हैं, तीन कलर में, एक होता है पिंक और एक ग्रीन पिंक होता है, पर्पल होता है। तो मेरे पास तो ग्रीन वाला था बट वो ख़राब हो गया, अभी ये बचा है। और देख सकते हैं बहुत ही प्यारे से लगे हैं। इस तरीके से डिस्पोजल गिलासेस में मैंने लगा दिया है। तो ये थे सारे आज के हमारे प्लांट फ्रेंड्स, जिनको आप दिसंबर के मंथ में कटिंग से इजली ग्रो कर सकते हैं। तो आप भी ज़रूर ट्राई करना, किसी भी मौसम की ज़रूरत नहीं पड़ती हमें कोई कटिंग ग्रो करने के लिए, तो इन सारी कटिंग को आप इजीली ग्रो कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थी आज की हमारी वीडियो। अगर आप लोग को अच्छी लगी हो, हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते फ्रेंड्स एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.